हाई दोस्तों आज हम लोग चालू करने जा रहे हैं एकसरसाइज 8.2 क्लास 10 ठीक है तो देखिए फस्ट निम लिखित के मान निकाल लिए फस्ट सकेंड एं थार्ड आई बटन में दिया हुआ है उपर जाके देख लिजे ठीक है देखिए चार नंबर चार नंबर में बोल रहा है साई तीस डिगरी टेंट पैसालीस डिगरी कोशएख साथ डिगरी सफ ऐस रिख लिएक सुर्ड क कोष्ष साट डिगरी कोड बटन रूट भ सक फर देखिए ठीकенचेंचेंट तीस डिगरी давBy पंग रूतों सब क को अइलसी हम ले लेते हैं यहाँ LCM हो जागा 2 root 3 तो कैसे हो जागा यहाँ 2 2 कट जागा तो बचेगा root 3 यहाँ पर हो जागा 2 root 3 और यहाँ हो जागा root 3 कटेगा 2 बचेगा फिर उपर गुना हो जागा 2 2 4 यहाँ हो जागा इसका भी LCM 2 root 3 हो जागा तो देखिए यहाँ root 3 कटेगा तो 2 2 बचेगा 2 2 4 पलस यहाँ 2 2 कट यह विला और यह विला कटा तो बच्चा कितना root 3 यहाँ बचेगा root 3 पलस यहाँ पर एक है तो सेम 2 root 3 ही आ जागा इसको पल्टा भी देते है रूट 3 यहाँ एक रूट यहाँ दूरोट तो दोनों जुटेगा तो तीन रूट हो जाएगा माइनस चार बट्टे यहाँ दूरोट धरे गुनाई यह वाला उपर चल जाएगा कि तूरोट धरे बट्टे यहाँ पहले इसको लिख देते हैं 3 root 3 ठीक है प्लस 4 लिख देते हैं अब देखें यह दोनों कटा तो क्या बचेगा है 3 root 3 minus 4 बटे 3 root 3 प्लस 4 ठीक है आप देखें यहाँ प्लस है तो माइनस से गुना करेंगे 3 root 3 minus 4 3 root 3 minus 4 ठीक है अभी गुना कर देंगे 3 तीया 9 नो तीया 27 पहले इस से करेंगे इसमें फिर इसमें कितना जाएगा माइनस 4 ठीक है 12 root 3 इसका हो गया अभी इसको करते है minus 4 ठीक है 12 root 3 minus minus प्लस गुना में प्लस हो जाता है 4 चुके 16 ठीक अभी इसमें कितना हो जाएगा यहां देखिए a प्लस b a माइनस b इस फोर्मूला में बैठ जाता है तो क्या हो जाएगा 3 root 3 का all square minus 4 का all square यहां पर जूटेगा तो कितना हो जाएगा 43 यानि कि 43 यहां पर जूटेगा दोनो तो कितना हो जाएगा 24 root 3 ठीक है और यहां कितना हो जाएगा 3 तीन नो नो तीन 27 और यहां 4 चुके 16 ठीक है अब देखे 43 minus 24 root 3 बटे यहां घटेगा तो कितना हो जाएगा 11 यह अंसर हो जाएगा ठीक है वीडियो यहीं समाप्त करते हैं दोस्तों कि अहांपयो जाएगा